तो दोस्तों नमस्ते, आ गई चटोरी के इस एपिसोड में आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हम फिर से हाजिर हैं दोनों चटोरिया। तो इस बार हम लखनऊ आए हैं और लखनऊ में हमें नाज़नीन दी कुछ स्पेशल खिलाने वाली हैं। तो नाज़नीन दी से पूछते हैं कि हमें इस बार वो क्या खिलाएंगी।
आ गई रे कि चटोरी के इस एपिसोड आ गई रे चटोरी के इस एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। हम चटोरियाँ बहुत महीनों से मिल नहीं पा रहे थे, लॉकडाउन की वजह से, जैसे पूरा देश बंद था और सब जगह आना जाना बंद था, तो हम कहीं आ जा नहीं पा रहे थे, इसलिए हम ज़्यादा कुछ खा भी नहीं पा रहे थे जगह जगह जा कर के। और हम जो एक दूसरे से मिलने रहते तो हम बहुत मिस कर रहे थे आपस में, क्योंकि हमने जो दर्शकों को अलग अलग चीज़ें बना के दिखाई, तो रेसिपी दिखाई अलग अलग खाने की, लेकिन हमारा मिलन नहीं हो पा रहा था। तो बहुत महीनों के बाद हम मिले हैं और मैं आज बहुत खुश हूँ, क्योंकि जब तक मैं कुमकुम को थोड़ा छेड़ नहीं लेती हूँ, इसको थोड़ा चिढ़ा नहीं लेती हूँ, तो मज़ा नहीं आता मुझे शो में। तो इस शो में मैं लखनऊ में हूँ और मैं आपको दिखाने वाली हूँ जो दाल, चने की दाल के टुकड़ों, सूखी रोटी से जो एक डिश बनती है। शायद पुराने लोग इसको जानते होंगे, क्योंकि बहुत पहले लोग इसको बनाते थे, खाते थे। अब वैसे भी पुराने खाने आजकल के लोग भूलते जा रहे हैं और लोगों को नहीं मालूम होता है कि ये क्या चीज़ है। क्या अगर हम बच्चों के सामने बना के रख भी देंगे तो वो पहचान जान नहीं पाएंगे कि क्या डिश है ये, और शायद पसंद भी नहीं करते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम आज भी हम बनाएंगे तो बच्चों को पसंद आती है। तो आज मैं लखनऊ में हूँ सबा के यहाँ, और सबा आज हमें दाल के टुकड़े बना के खिलाने वाली हैं।
ये दाल के टुकड़े मैंने कभी नहीं खाए थे। मुझे टेस्टी और स्पाइसी खाने हैं, तो ये दाल का टुकड़ा कैसे बनता है दी बताओ।
इतना तो मुझे भी नहीं मालूम। आओ मैं ले चलती हूँ तुम्हें सबा के यहाँ, जो इस रेसिपी को बनाने वाली है वही बताएगी। तो चलो जानते हैं सबा से ही।
तो मुझे जल्दी से खाना है चटपटी स्पाइसी डिश। तो दी अब चलते हैं, मुझे तो इंतज़ार नहीं हो रहा है कि मैं जल्दी से चलती हूँ सबा के यहाँ और हम लोग खाते हैं।
आप थोड़ा सा बताइए कि आप क्या बनाने वाली हो आज और क्या क्या डालना होगा उसमें।
आज हम दाल के टुकड़े बनाने वाले हैं। जिससे पहले सबसे पहले दाल चाहिए चने की, और आप कोई सी भी दाल ले सकते हैं, मटर की और अरहर की। और उसमें डालने के लिए रोटी चाहिए सूखी हुई, और उसमें मसाले के लिए अदरक लहसुन का पेस्ट, गरम मसाला, हल्दी, मिर्चा और स्वाद अनुसार नमक।
बनाने की विधि मतलब सबसे पहले हम क्या करते हैं, आप क्या करोगे सबसे पहले बनाने विधि बताइए। सबसे पहले आप दाल में, जैसे कुकर में दाल डालोगे, इसके बाद क्या करोगे?
नहीं, सबसे पहले तो दाल एक से दो घंटे पहले भिगोना पड़ती है और रोटी सुखाना पड़ती है बनाने के लिए, क्योंकि जब रोटी सूखी होएगी तो उसको तलने में आसानी होएगी और बनाने में और खाने में ज़्यादा टेस्टी आता है। अदरक लहसुन का पेस्ट डेढ़ चम्मच डालना है और गरम मसाला वो स्पाइसी होता है इसलिए ज़्यादा नहीं डाला जाता है, उसको थोड़ा सा डालना रहता है। इसके अलावा हल्दी डालना है वो कलर के हिसाब से डाली जाती है, तो हम चार चम्मच डालेंगे। आपको कलर ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए, आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। मिर्चा भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, हमने तो दो चम्मच डाला है अपने स्वाद से। और नमक भी दो चम्मच, वो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। कम खाना है कम डालिए या ज़्यादा। बस अब हो गया। और ये दाल में सारा सामान डाल दिया है मैंने, ये अब इसको चढ़ाना है पकाने के लिए। इसको आधे घंटे तक के पकाना है।
कितनी सीटी आने के बाद आप इसको उतारोगे?
अब ये तो तीन से चार सीटी आ जाएंगी, उसके बाद उतार लेंगे। और अगर देखेंगे दाल सही है, गरगल गई है तो ज़्यादा ठीक है, वरना और भी टाइम लग सकता है। मेरी दाल बनके तैयार हो गई है। ये बहुत खड़ी खड़ी है, आप देख सकते हैं। तो इसको मथानी से घोटना है, ये एक बराबर हो जाए। बहुत मेहनत लगती है इसको घोटने में। इसको एक बार फिर से पकाना है, इसमें थोड़ा सा पानी डालना है।
और डालो।
हमारी दाल बनके तैयार हो रही है। अब हमको रोटी को तलना है, जिसके लिए कढ़ाई में तेल लिया है। तेल को गर्म होने तक के रखना है। उस जब तक के तेल गर्म होता है हम रोटी के छोटे छोटे पीस कर लेंगे। के टुकड़े बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है रोटी आप खास करके बनाएं और उसे सिखाएं। जो रोटी हम लोग वहाँ बच जाती है, हम लोग कहते हैं किनारे डाल दें या वेस्ट हो जाती है, तो उसे सुखा के इसके दाल के टुकड़े बना सकते हैं। और इसके मीठे टुकड़े भी बना सकते हैं, दूध के वो भी बन जाते हैं, और दाल के टुकड़े भी बना सकते हैं। अरे मेरा और रोटी को इसमें डालना है, तलना है थोड़ी देर, थोड़ी सुरख कर लेना है। सूखी हुई हमको बहुत पसंद थी जब छोटे थे, तो ये जो खमीरी रोटी आती है वो तल के खाते बहुत टेस्टी लगती है। <laughs> तो अम्मी से खास करके मंगवाते थे और उसे सुखाते थे, फिर तलते थे, फिर खाते थे चाय के साथ। जब रोटी ब्राउन हो जाए तो उसे निकाल लें, और ज़्यादा देर तेल में तलना नहीं है वरना वो काली हो जाती है।
तली हुई रोटी पानी में भिगोनी है थोड़ी देर, पाँच से दस मिनट तक के। भीगी हुई रोटी को दाल में डालना है, उसका पानी नहीं डालना है, सिर्फ रोटी को डालें। डालने के बाद थोड़ी देर और पकाना है इसको, बस पाँच से दस मिनट तक के।
फिर सीटी नहीं लगानी है।
नहीं, सीटी नहीं लगानी है। फिर भीगी हुई रोटी है तो उसमें मिल जाए, नहीं थोड़ी देर पकाना है, कुछ भी कर सकते हैं आप।
मीडियम पकाना है, हाई।
दाल के टुकड़े बनके तैयार हो गए हैं। अब इसको तेल और मिर्ची प्याज से छौंका लगाना है। इसके लिए सौ ग्राम तक के तेल लेना है। बोले अपना। दाल के टुकड़े बनके तैयार हैं, जिसको हम हरी चटनी से खा सकते हैं और आप कोई सी भी चटनी ले सकते हैं जो आपको पसंद है।
तो अब हम इसको टेस्ट करते हैं, फिर बताते हैं कैसा बना है।
पहले इसकी खुशबू ले लो,
वाह, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इसकी।
एकदम सोंधी सोंधी, बहुत अच्छी टेस्ट भी है इसका, मतलब लग रहा है खुशबू से कि बहुत अच्छी होगी
तो हम टेस्ट करते हैं, फिर बताते हैं आपको।
हरी चटनी के साथ।
बिल्कुल।
ये हरी चटनी है और सबा ने बताया कि आप कोई भी चटनी जो आपको पसंद हो उसके साथ खा सकते हैं।
चटनी के साथ।
कैसी लगी?
बहुत अच्छी बनी है, आप टेस्ट करो। मेरे लिए तो बहुत अच्छी है। अभी तो अच्छी लग रही है, एकदम स्पाइसी सी और फिर नमकीन सा है इसका टेस्ट।
बहुत अच्छा टेस्ट है, एकदम सोंधी सोंधी और मतलब जैसे कि खिचड़ा बनाते हैं ना, और तुम नहीं जानते होगे उसको, हम जानते हैं।
मैं नहीं जानती, बट आप बताओ ना।
<laughs> तो इसमें हम गोश्त डाल के जब खिचड़ा बनाते हैं ना और बहुत सारी दालें मिक्स करके, तो उस तरह का भी टेस्ट आ रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा बना है। बहुत दिन के बाद मैंने खाया, अब मैं इसको पूरा खाऊंगी।
से लगा है मेरे दाल के टुकड़े का डिश। अगर पसंद आया है तो लाइक करना, शेयर करना और हाँ, अगर चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसके बाद आप बेल आइकन को दबाइए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को दबाएंगे तो सबसे पहला मेरा वीडियो आपके पास पहुंचेगा। तो फिर हम मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय, टाटा।